So hey guys welcome back to the channel. आज मैं लाया हूं आप लोगों के लिए एक चौवालीस चालीस का amplifier board जो कि बहुत ही पुराना है और इस वीडियो में हम इस amplifier board को repair करेंगे। आप देख सकते हो इस amplifier board के रजिस्टर्स वगैरह सारे के सारे में जंग लग चुके हैं और ये टूट जा रहा है, तो इन सारे को हम रिप्लेस करके इसको repair करने वाले हैं। और इधर भी देख सकते हो, इधर भी वायरिंग सिक्स की ख़राब हो चुकी है, इसमें भी जंग लग चुके हैं। इसकी आईसी सही है कि नहीं है वो भी मुझे नहीं मालूम, तो वो सारी चीज़ें हम इस वीडियो में repair करेंगे। तो आइए गाइज इस वीडियो को शुरू करते हैं। गाइज ये amplifier board बहुत ही दिनों से फेंका हुआ था, तो इस amplifier board को हमें सबसे पहले साफ़ करना है। उसको साफ़ करने के लिए हमें एक ब्रश लेना है और उस ब्रश से रगड़ करके पूरा साफ़ करना है। और इसको जो है साफ़ करने के लिए आप यूज़ में ले सकते हो, जैसे किरोसिन का तेल ले सकते हो, नहीं तो आप पेट्रोल भी यूज़ कर सकते हो। यहाँ पर मैं बिना कुछ भी लिक्विड का यूज़ किए साफ़ कर रहा हूँ यहाँ पे। और ध्यान रखना है कि जो जो रजिस्टर्स यहाँ पर सड़े हुए हैं, जिसके लेग्स टूट जाते हैं, उसको साफ़ करने से टूटे ना, ध्यान में रखना, क्योंकि जब हम रिप्लेस करेंगे तो उसका वैल्यू हमें कैसे पता चलेगा, क्योंकि दूसरा सेम टाइप का amplifier board तो हमारे पास और है नहीं। और अगर आपके पास है तो फिर आप कोई दिक्कत नहीं है, आप दूसरे वाले amplifier board को देख करके साफ़ कर सकते हो। तो मैं इसको पहले साफ़ कर लेता हूँ। इस amplifier board का ये रहा बिफोर और ये रहा आफ्टर। साफ़ करने के बाद पूरा क्लीन हो चुका है। यह मैंने थोड़ा थोड़ा पानी लेकर के ही ब्रश से साफ़ कर दिया, पूरा साफ़ हो गया। आपको मैं सजेस्ट करूंगा आप किरोसिन तेल से साफ़ करना, इसके जंग वगैरह भी सारे छूट जाएंगे। और अब देखिए इस amplifier board का प्रोसेस आगे बढ़ाता हूँ मैं। बेसिकली इस amplifier board में तीन पार्ट दिया हुआ है। तीन पार्ट में से सबसे पहला पार्ट है हमारा रेक्टिफायर, जिसमें से एसी पावर सप्लाई इनपुट लेकर के डीसी पावर सप्लाई आउटपुट दे देगा। उसके बाद हमारा है एम्पलीफायर, जो कि साउंड जो है इनपुट हमारा कम एम्पलीफिकेशन में जाएगा और उसको एम्पलीफायर कर देता है, एम्पलीट्यूड को बढ़ा देगा। तो वो हो गया एम्पलीफायर का पार्ट। और तीसरा है बेस और ट्रेबल का पार्ट। मैं तीनों पार्ट को समझा देता हूँ कि किधर से किधर है। ये चार डायोड और ये कैपेसिटर मिला के ये हो गया रेक्टिफायर का पार्ट, और यहाँ से लेकर इधर तक ये हो गया एम्पलीफायर का पार्ट, और यहाँ से इधर ये हो गया हमारा बेस एंड ट्रेबल का पार्ट। तो इस amplifier board में मैं यहाँ पर देख पा रहा हूँ कि बेस और ट्रेबल के पार्ट में ही ज़्यादा प्रॉब्लम्स नज़र आ रही है मुझे। जो एम्पलीफायर के पार्ट में कंपोनेंट्स तो इसमें लगे हुए हैं, लेकिन इसमें जंग उतना नहीं लगा हुआ है। तो अब मैं इसको चेक करके पहले देख लेता हूं कि कहां पे क्या प्रॉब्लम है। सबसे पहले हमें चेक करना है इसके रेक्टिफायर के पार्ट को। रेक्टिफायर के पार्ट में यहाँ पे देखिए डायोड का जो सिंबल है पॉजिटिव और नेगेटिव, एनोड और कैथोड का, वो भी मिट चुका है। तो उसको मैं चेक कर लूँगा कंटिन्यूटी चेक से। ये कंटिन्यूटी से चेक हो जाएगा हमारा कौन साइड पॉजिटिव है कौन साइड नेगेटिव है।
तो ये चारों डायोड का पॉजिटिव और नेगेटिव मुझे पता चल चुका है और ये चारों डायोड्स यहाँ पे सही है। तो अब इसमें हमें पावर सप्लाई इनपुट देना है। ये जो इनपुट पावर सप्लाई जाएगा इन दोनों में पॉइंट में जाएगा, इन दोनों पॉइंट में ट्रांसफार्मर का जो पावर सप्लाई होगा वो जाएगा। ट्रांसफार्मर में पॉजिटिव और नेगेटिव नहीं होता है। इस रेक्टिफायर में यहाँ पे पावर सप्लाई देने के बाद हमारा डीसी का आउटपुट आएगा। इस कैपेसिटर, बड़ा वाला कैपेसिटर के पॉजिटिव और नेगेटिव में डीसी का पावर सप्लाई का आउटपुट आएगा। तो मैं पहले इनपुट पावर सप्लाई दे देता हूँ, ट्रांसफार्मर वाला कनेक्ट कर देता हूँ। ट्रांसफार्मर के वायर में पॉजिटिव नेगेटिव नहीं होता है तो मैं किसी साइड से कनेक्ट कर देता हूँ यहाँ पे। उसके बाद हमें यहाँ पे पावर सप्लाई चेक करना है डीसी का, कितना वोल्टेज आउटपुट आ रहा है डीसी में। तो इस कैपेसिटर के पॉजिटिव और नेगेटिव में हमें चेक करना है। सो गाइज यहाँ पर मैं जैसे कि चेक कर पा रहा हूँ कि 12 वोल्ट यहाँ पे हमारा आउटपुट आ रहा है, यानी कि हमारा रेक्टिफायर वाला पार्ट पावर सप्लाई सही आ रहा है, एसी से डीसी में कन्वर्ट हो जा रहा है, यहाँ तक सही है। अब हमें चेक करना है एम्पलीफायर का पार्ट। एम्पलीफायर के पार्ट को चेक करने के लिए हमें स्पीकर्स कनेक्ट करने होंगे। स्पीकर्स हमें कुछ इस तरह से कनेक्ट करना है। आईसी का पिन नंबर 10 और आईसी का पिन नंबर 12 में हमें एक एक वायर को कनेक्ट कर देना है एक चैनल में। उसके बाद फिर दूसरे चैनल में भी हमें उसी तरह से एक और स्पीकर को कनेक्ट कर लेना है। तो पिन नंबर ये हो जाएगा एक और दूसरा 12 ये हो जाएगा। तो यहाँ पर मैं देख पा रहा हूँ कि दोनों स्पीकर्स में आवाज़ आ रही है, यानी कि ये अभी भी सही लग रहा है। लेकिन एक और डाउट क्लियर करने के लिए यहाँ पे देखिए ये इनपुट वायर है एक चैनल के लिए और दूसरा इनपुट दूसरे चैनल के लिए। तो यहाँ पे हमें थोड़ा सा ऐसे टच करेंगे ना तो देखो ऐसे नॉइज आएगी, मतलब कि एक चैनल यहाँ पे हमारा ये आईसी भी सही है और ये एम्पलीफायर इस साइड वाला भी सही है हमारा। और दूसरे साइड वाले चेक करने के लिए सेम इसी तरह से करेंगे, कोई दिक्कत नहीं है, आपको इलेक्ट्रिक शॉक नहीं लगेगा। आप यहाँ पे टच करके छू करके देख लेना, यानी कि ये amplifier board वाला पार्ट भी हमारा सही है। और इस amplifier board वाले पार्ट में से हमें कोई से भी जो रजिस्टर है उन सारे में से कोई से भी को हमें चेंज नहीं करना है, क्योंकि ये सारा सही है। अब हमें देखना है इसके बेस और ट्रेबल वाले बोर्ड में। तो भाई इस amplifier board में हमारा दूसरा स्टेप सही निकला, रेक्टिफायर भी सही निकला, एम्पलीफायर भी सही निकला। तीसरा अब हमें इसके बेस और ट्रेबल सर्किट को सही करना है, सही है कि नहीं वो भी चेक करना है। तो उसके लिए हमें कुछ कंपोनेंट्स चेंज करने होंगे। आप देख सकते हो बहुत सारे रजिस्टर्स सड़ करके यहाँ से निकल करके हट गए हैं, बहुत सारे टूट भी गए हैं। तो इसको चेंज करना है हमें। इसको चेंज करने के लिए आपको रेफरेंस लेना है, गूगल में जाके सर्च करना है चौवालीस चालीस amplifier board और उसके bass treble के सर्किट बोर्ड के अनुसार हमें रजिस्टर्स को इसमें बैठा देना है। और नहीं तो फिर आपको आपके पास दूसरा amplifier board होगा, और नहीं तो इस amplifier board आप जो कि वीडियो देख रहे हो इसी amplifier board के अनुसार जिस तरह से मैं अभी लगाऊंगा उसी प्रकार से आप लगा लेना। मैं अब क्या करूंगा, इसमें कि जो भी इसमें रजिस्टर्स वगैरह ख़राब है वो रजिस्टर्स मैं एक पुराने amplifier board का यूज़ करूंगा। और यहाँ पर मैं देख पा रहा हूँ कि इस amplifier board का जो रजिस्टर्स है वो मैक्सिमम से मैक्सिमम इस amplifier board के रजिस्टर से सारा मैच हो जा रहा है। तो उन सारे को मैं चेंज कर लेता हूँ अब, क्योंकि गाइज देखो यहाँ पे मैं इसलिए रिप्लेस कर रहा हूँ ना क्योंकि इतने भी सारे रजिस्टर्स नहीं है मेरे पास। यहाँ पे अलग अलग 5.5 किलो ओम के रजिस्टर्स हैं, तो अलग अलग वैल्यूज़ के हैं, तो वो अलग अलग वैल्यूज़ के मेरे पास स्टोर में नहीं है, तो मैं क्या करूँ, तो मैं पुराने बोर्ड से यूज़ कर ले रहा हूँ। और जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पर मैं क्या कर रहा हूँ कि ये रजिस्टर ख़राब है हमारा, इसका कलर कोड क्या है, ग्रीन ब्लू रेड। उसी प्रकार से ग्रीन ब्लू रेड का यहाँ भी लगा हुआ है, ग्रीन ब्लू रेड। तो इस रजिस्टर को मैं खोल करके यहाँ पे लगा दूंगा, काम हमारा हो जाएगा। तो बस अब मैं चेंज करता हूँ। इसमें एक रजिस्टर हमारा चेंज हो गया। और गाइस मैं आपको एक और चीज़ बता देता हूँ, क्या करना ना, आपकी फ़ोटो कैप्चर कर लेना इसमें से, इस amplifier board का फ़ोटो कैप्चर कर लेना, ताकि कोई भी रजिस्टर बीच में टूट भी जाता है ना तो उसको आप फोटो में देख करके रिप्लेस कर सकते हो रजिस्टर्स को। ये वायर्स बहुत डिस्टर्ब कर रहे हैं रजिस्टर्स को चेंज करने में, तो मैं सारे वायर्स को पहले खोल देता हूँ अब यहाँ से। डोंट वरी गाइस, अगर आप लोगों को वायरिंग्स नहीं आती है तो वायरिंग्स मैं बताऊंगा। अभी तक मैंने इतने रजिस्टर्स लगाए हुए हैं इसमें से, और यहाँ पर मैं देख पा रहा हूँ कि कुछ कुछ कंपोनेंट्स इसमें ऐड नहीं किया हुआ है। जैसे कि यहाँ पर कैपेसिटर 4.7 माइक्रोफाराड का होता है, वो सोल्डर नहीं था और इसमें भी नहीं यूज़ किया गया है, क्योंकि पता नहीं इसमें से साउंड क्वालिटी कैसी आती होगी पहले, लेकिन मैं इस बार ऐड करने वाला हूँ। यहाँ पे जगह दिया हुआ है लेकिन पहले से सोल्डर नहीं था। और यहाँ पर मैं देख पा रहा हूँ कि एक रजिस्टर भी यहाँ पे नहीं था, दोनों साइड से दोनों चैनलों में नहीं था। यहाँ पर मैं दिखाता हूँ आपको, यस ये वाला आर ट्वेल्व यहाँ से यहाँ तक, और एक और है यहाँ से यहाँ तक। यहाँ पर मैंने अभी सोल्डर किया हुआ है और यहाँ पे नहीं किया हुआ था, तो यहाँ पर रजिस्टर भी नहीं कनेक्टेड था, लेकिन मैं इसमें ऐड कर दूंगा इस बार से। उसके बाद मैं आपको बताता हूँ कि यहाँ पे और भी बहुत सारे गैप्स दिख रहे हैं। अगर आपको पता नहीं चल रहा कि कौन से रजिस्टर लगेंगे इस वाले गैप में या तो फिर इस वाले गैप में, तो आपको एक और हिंट मिल जाएगा। जैसे कि यहाँ पे आप देखोगे कि एक चैनल का ये हो गया बेस एंड ट्रेबल का, एक चैनल का यहाँ पे हो गया, एक ट्रांजिस्टर यहाँ पे देख सकते हो, ये ट्रांजिस्टर यहाँ पे लगा हुआ है बी सी फाइव फोर एट, और एक दूसरा ट्रांजिस्टर यहाँ पे लगा हुआ है। गाइज यहाँ पे अगर हम देखेंगे इस ट्रांजिस्टर में यहाँ से यहाँ तक जो, पहले यहाँ पे देख लो कि गैप कौन सा छूटा हुआ है, यहाँ से यहाँ तक छूटा हुआ है, यानी कि यहाँ से यहाँ तक वाला में से गैप जो जा रहा है इस ट्रांजिस्टर के हमारा कलेक्टर में जा रहा है, इस कलेक्टर में। तो इस साइड वाले में से यहाँ पे देखिए एक रजिस्टर जुड़ा हुआ है हमारा, सॉरी यहाँ पे नहीं जुड़ा हुआ है। तो सेम इस चैनल में अगर नहीं जुड़ा हुआ है तो इस साइड हमें देखना है कि इस साइड जुड़ा हुआ है कि नहीं। तो इस ट्रांजिस्टर के कलेक्टर वाले पिन में देखो, ये है कलेक्टर वा-, ट्रांजिस्टर का कलेक्टर वाला पिन ये हो गया, और इस कलेक्टर वाले पिन में यहाँ से यहाँ तक एक रजिस्टर यहाँ पे जुड़ा हुआ है वन किलो ओम का। तो same to same one kilo ohm के रजिस्टर भी हमें यहाँ पे जोड़ देना है, क्योंकि गाइज एक चैनल में जब वन किलो ओम का रजिस्टर यहाँ पे ऑलरेडी जुड़ा हुआ है तो दूसरे चैनल में भी वन किलो ओम का रजिस्टर ही जुड़ा होगा। तो यहाँ पर खाली है, यहाँ पर मुझे भी नहीं मालूम था, तो कुछ इस तरह से यहाँ पर भी हमें वन किलो ओम के रजिस्टर को लगा लेने हैं। थोड़ा सा दिमाग लगाओगे ना तो अपने आप सब बनता जाएगा, सारा चीज़ सेम रहता है। अगर एक चैनल का अगर आपको मिल गया ना तो दूसरे चैनल का भी आराम से आप उसी तरह से सेम टू सेम कॉपी करके बना सकते हो। रजिस्टर्स का कोई पोलैरिटी नहीं होता है, तो आप पॉजिटिव नेगेटिव यहाँ पे देखना नहीं पड़ता, किसी साइड से भी लगा सकते हो। लेकिन मैक्सिमम मैंने कोशिश किया है कि इस साइड ब्राउन रखने का और इस साइड में टॉलरेंस रहेगा तो वो देखने में थोड़ा अच्छा लगेगा। वो मेरे देखने का पर्सपेक्टिव है, अगर आपको जैसे लगाना लगा सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। इस बेस ट्रेबल के सर्किट में इस ट्रांजिस्टर के इमीटर से बेस में जाता है एक इस वाले रजिस्टर से हो करके, और ये वाला रजिस्टर का कलर कोड है यहाँ पे येलो, वॉयलेट और ऑरेंज, कुछ इस तरह से। मैंने दूसरे वाले amplifier board में देखा और मैच करके मैं देख रहा हूँ यहाँ पे। और गाइज यहाँ पर मैं इन दोनों रजिस्टर्स को इसमें लगा दूंगा, यहाँ पर पहले से नहीं लगा हुआ था। और इसमें से कैपेसिटर्स भी हमें लगाने हैं 4.7 UF के। ये देखिए यहाँ पे लगाना है, पॉजिटिव नेगेटिव देखते हुए यहाँ पे पोलैरिटी दिया हुआ है। यहाँ पे इलेक्ट्रोलाइटिक कैपेसिटर को लगाना है क्योंकि पॉजिटिव नेगेटिव यहाँ पे दिया हुआ है। और इसको लगा लेने के बाद हमारा इस साइड वाला जितना भी काम है वो सारा काम हो जाएगा। बाकी काम हमारा बचेगा इस साइड में, तो वो मैं कर लूँगा। तो पहले मैं इसमें रजिस्टर्स को लगा देता हूँ यहाँ पे गाइस। इस amplifier board में इस साइड तो सारा काम हो चुका है हमारा। अब इस साइड में हमें देखो यहाँ पे कुछ इस तरह से हमें, अ, रजिस्टर्स और पीएफ को कनेक्ट करना है। सबसे पहले यहाँ पे, यहाँ से स्टार्ट करता हूँ। यहाँ पे क्या होता है, एक पीएफ होता है, फिर रजिस्टर होता है रेड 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 और फिर एक टॉलरेंस कलर का, उसके बाद पीएफ रजिस्टर पीएफ, उसके बाद फिर से तीन रजिस्टर्स होंगे, उसके बाद एक और पीएफ होगा हमारा 403 का। यहाँ पर हमारा दो सौ, जो, जो पीएफ और पीएफ होगा ये 222 के दो पीएफ होंगे, और जो लास्ट वाला पीएफ होगा यहाँ पर ये हमारा चार सौ का होगा। उसी प्रकार से एक चैनल का ये हो गया। उसी प्रकार से सेम इस साइड वाले में भी होगा, पीएफ रजिस्टर पीएफ, फिर तीन रजिस्टर, फिर पीएफ। ये जो पीएफ और पीएफ यहाँ पे जो होगा 222 के होंगे और लास्ट वाला पीएफ हमारा 403 का होगा। तो कुछ इस तरह से हमें पीएफ्स को लगा लेने हैं। मैं इन सारे पीएफ्स को लगा दे रहा हूँ यहाँ पे। ये देखो आकार में यहाँ पे ये पीएफ हमारा बड़ा है कंपेयर टू दिस, लेकिन कोई दिक्कत नहीं है, वैल्यू हमारा अगर सेम है तो सब काम करेगा। तो चलिए अब मैं इन सारे को भी रिप्लेस कर देता हूँ। यहाँ पे चार पीस 222 के पीएफ्स लगा दिया हूँ, पीएफ रजिस्टर पीएफ और यहाँ पे पीएफ रजिस्टर पीएफ। और अब हमें 403 के पीएफ्स लगाने हैं, एक यहाँ पे एक यहाँ पे, जो कि ग्राउंड पे कनेक्ट होगा हमारा। गाइस फाइनली कुछ घंटे बाद यह हमारा amplifier board repair होके तैयार हो चुका है और आप देख सकते हो पहले किस तरह से दिखता था और अभी यह किस तरह से दिख रहा है। मैंने बहुत सारे रजिस्टर्स और इसमें पीएफ्स को चेंज किए और यह बन के रेडी हो चुका है। अभी तक मैंने इसमें चेक नहीं किया है कि बेस टेबल का सर्किट इसमें काम कर रहा है कि नहीं कर रहा है। तो गाइज मैं इसकी wirings, full wiring next video में बताऊंगा, आप लोग जरूर देखना उस वीडियो को। अगर इस तरह के amplifier board है तो आप वायरिंग कर लेना। और कुछ इस तरह से मैंने इस तरह के वैल्यूज़ के रजिस्टर्स को इसमें कनेक्ट किया हुआ है, आप देख सकते हो यहाँ पे आपके पास यह बोर्ड है तो आप भी इसी प्रकार के वैल्यूज़ को आप लगा लेना सारे रजिस्टर्स को। अब मैं इसके वायरिंग्स को कंप्लीट कर लेता हूँ और चेक करके देखता हूँ यह काम करता है कि नहीं। गाइस फाइनली मैंने इसमें टोटल वायरिंग्स कर दिया है, ऑक्स केबल से लेकर audio input, output, bass, treble, volume सारा चीज़ इसमें कनेक्ट कर दिया है मैंने। और इसमें से मैंने हीट सिंक को भी लगा दिया, आईसी हीट होती है थोड़ी बहुत तो, और बस आवाज़ अच्छी आएगी अगर ज़्यादा ज़्यादा हीट नहीं होगी ऐसी तो। अब मैं आप लोगों को चेक करके दिखा देता हूँ यह काम करता है कि नहीं। अभी मैंने चेक किया था, काम कर रहा है बहुत ही बढ़िया से। मैं आप लोगों को चेक करके दिखाता हूँ। अब पावर सप्लाई तो ऑन है, डोंट वरी गाइस, इसके वायरिंग्स मैं नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा। चलो अब मैं बेस टेबल आपको एनसीएस म्यूजिक में प्ले करके सुनाता हूँ।
तो गाइस बहुत ही बढ़िया साउंड की क्वालिटी दे रहा है यह amplifier board और बहुत ही बढ़िया काम भी कर रहा है। तो कबाड़ में फेंके हुए amplifier board को हमने कुछ इस तरह से इस वीडियो में रिपेयर कर लिया, इस चौवालीस चालीस amplifier board को। तो I hope guys ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। पसंद आई तो इस वीडियो को LIKE कर देना और चैनल में नए हो तो चैनल को भी SBSCRIBE कर देना। THANK YOU guys, इस वीडियो में इतना ही, मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में सीधे इसके वायरिंग के वीडियो में। तब तक के लिए bye bye, keep watching more videos on ergreat YouTube channel.